हेलो दोस्तों, welcome to our channel AJ medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है Neosporin H ear drop. Neosporin H ear drop के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूं। तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। Neosporin h ear drop दो दवाओं से मिलकर बनी एक दवा है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से कान में बैक्टीरिया के कारण होने वाले इन्फेक्शन के इलाज के लिए इसे यूज़ किया जाता है, जैसे कि कान में घाव। इसके अलावा और किन किन प्रॉब्लम्स में इसे डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको दिखाता हूं इसकी पैकेजिंग। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, यह पाँच एम एल की पैकिंग में आता है और इस पाँच एम एल की पैकिंग का प्राइस होता है उनहत्तर रुपये, यानी sixty nine rupees only. Company इसे बनाती है जी एस के और इसमें कॉम्पोजिशन होता है neomycin sulphate, polymyxin B sulphate and hydrocortisone. चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ इसे किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है। किसी के कान में खुजली हो रही हो या जलन हो रही हो, उसमें से यूज़ किया जाता है, या फिर किसी के कान में किसी प्रकार की चोट लगने की वजह से घाव हो गया हो, उसमें से इस्तेमाल किया जाता है, या फिर किसी का कान बहरा हो उसमें से यूज़ किया जाता है, या फिर किसी के कान में दर्द व सूजन हो उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ इसे यूज़ करने का सही तरीका, यानी इसके सही डोज। दोस्तों इस ड्रॉप का इस्तेमाल पाँच साल से तेरह साल के बच्चों में दो ड्रॉप सुबह, दो ड्रॉप दोपहर में और दो ड्रॉप रात को डालने होते हैं। और एक बात का हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप ये ड्रॉप डालते हैं तो इसके अलावा और कोई तेल या कोई और दवा ना डालें। अगर डॉक्टर देते हैं तो डाल सकते हैं। और जिन लोगों की उम्र तेरह से ऊपर है वो लोग इसका तीन बूंद सुबह, तीन बूंद दोपहर में और तीन बूंद रात में डालेंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसके Side effect हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। चाहो तो आप मुझे Instagram पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो। Instagram आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए दोस्तों अब मैं बताता हूँ इससे होने वाले फ़ायदे। दोस्तों किसी के कान में अगर जलन हो रहा हो या फिर कान में बहुत ज़्यादा खुजली हो रही हो, अगर उस कंडीशन में आप इसे इस्तेमाल करते हो तो आपको बहुत ही जल्दी फ़ायदा देखने को मिलेगा। कान में जलन और खुजली को ये बंद कर देता है। और अगर किसी के कान में किसी प्रकार का घाव है, चाहे चोट लगने की वजह से या फिर फुंसी की वजह से, तो उसको भी ये धीरे धीरे ठीक कर देता है। साथ साथ जिन लोगों को कान में दर्द होता है बहुत ज़्यादा और सूजन रहती है, उसको भी ये ठीक कर देता है।
बहुत लोगों का कान बहरा होता है काफ़ी समय से, वो काफ़ी दवाई कराते हैं लेकिन आराम नहीं होता है। तो अगर आप ये ड्रॉप यूज़ करते हो तो आपको काफ़ी आराम देखने को मिलेगा। अगर ज़्यादा दिन से कान बह रहा है तो आप इसके साथ एमोक्सिक्लेव 625 पच्चीस एम टैबलेट यूज़ करो सुबह शाम के हिसाब से, अगर आपकी उम्र 18 प्लस है। दोस्तों, अगर आपने एमोक्सिक्लेव 625 एमजी टैबलेट की वीडियो नहीं देखी है तो आप वीडियो ख़त्म होने के बाद एंड स्क्रीन पे चले जाइएगा, एंड स्क्रीन पे वो वीडियो मिल जाएगी आपको, आप देख सकते हो। दोस्तों, अब मैं बताता हूँ इससे होने वाले Side effect. दोस्तों, जब आप ये ड्रॉप यूज़ करते हो और उसके बाद आपके कान में बहुत तेज़ जलन होने लगे और वो जलन काफ़ी समय तक रहे तो समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर किसी के कान में बहुत तेज़ दर्द होने लगे तो वो लोग भी समझ सकते हो कि उनको ये सूट नहीं कर रहा। या फिर कान में काफ़ी देर तक खुजली चलने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। अगर आप नॉर्मली इसे जब यूज़ करोगे तो आपको थोड़ा बहुत खुजली हो सकती है, जलन भी हो सकती है थोड़ी बहुत, लेकिन वो कुछ मिनटों तक के लिए होता है। अगर ज़्यादा समय तक हो तो आप समझ लीजिएगा कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जब कोई दवाई सूट ना हो तो तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। कोई भी दवाई यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लो, डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई यूज़ ना करो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.